नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका Employments Point में। आज हम आपके लिए एक बहुत शानदार भर्ती लेके आए हैं। अगर आप ट्वेल्थ पास हैं और आप पुलिस की, आर्मी की भर्ती देख रहे हैं तो ये भर्ती आपके लिए आ चुकी है। हम बात कर रहे हैं HSSC यानी हरियाणा एसएससी द्वारा जो भर्ती निकाली गई है हरियाणा पुलिस में कमांडो भर्ती परीक्षा, उसके बारे में। कमांडो भर्ती परीक्षा में आपकी 520 वैकेंसी आई है और मात्र सौ रुपये की फ़ीस आपकी लगने वाली है। सिर्फ और सिर्फ सौ रुपये की फ़ीस आपकी लगेगी इस भर्ती के लिए और इसमें सभी राज्यों के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। जो हरियाणा के निवासी हैं वो अपनी कैटेगरी में अप्लाई करेंगे, जो बाकी राज्यों के कैंडिडेट हैं वो जनरल कैटेगरी में अप्लाई करेंगे और जनरल की फ़ीस मात्र सौ रुपये जमा कराएंगे। ट्वेल्थ पास इसमें मांगा गया है और लास्ट डेट है उनतीस जून। इस भर्ती में आपके नाप तौल के भी नंबर जुड़ेंगे, यानी अगर आपकी हाइट अच्छी है तो आपको उसके एक्स्ट्रा नंबर मिलेंगे। साथ ही इसमें जो फिजिकल टेस्ट होगा आपका पीईटी होगा, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, उसके नंबर भी आपको मिलेंगे और रिटर्न के नंबर, तीनों नंबरों को मिला के आपकी मेरिट बनेगी। और ये भर्ती जो है वो कमांडो के लिए हो रही है, यानी हरियाणा पुलिस ने ही अपनी एक कमांडो डिवीजन का गठन किया है जिसमें ये भर्ती हो रही है। 520 वैकेंसी आपके लिए है, हम बता चुके हैं, और फीस भी सौ रुपये मात्र रखी गई है। इस वीडियो में हम बात करेंगे पेज क्वालिफिकेशन के बारे में, सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, इसके अलावा आप आवेदन कैसे कर सकते हैं और किन किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, पूरी डिटेल में हम आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, लेकिन आप ये वीडियो एंड तक देखना, इसके बिल्कुल भी मत करना। साथ ही अगर आप नए हमारे चैनल पर तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि यहाँ मिलती है सही जानकारी एकदम सरल भाषा में। चलिए अब शुरू करते हैं। तो साथियों, notification जारी किया है Haryana Staff Selection Commission ने और एडवर्टाइजमेंट नंबर है दो बाई दो हज़ार इक्कीस। विज्ञापन आज ही आया है नौ जून को और फॉर्म की स्टार्टिंग की डेट है चौदह जून। आप चौदह जून से लेके उनतीस जून तक ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। वहीं फीस आप जमा करा सकते हैं पाँच जुलाई तक। तो ये डेट आप नोट कर लेना, चौदह जून से फॉर्म भरे जाने हैं, लास्ट डेट है उनतीस जून और पाँच जुलाई तक आप फीस जमा करा सकते हैं। एडवर्टाइजमेंट नंबर है दो बाई दो हज़ार इक्कीस और वैकेंसी पाँच सौ बीस आई है। Male Constable की भर्ती है, यानी इसमें महिला कैंडिडेट अप्लाई नहीं करेंगे। चौदह जून से हरियाणा एसएससी की वेबसाइट यानी ए डी वी दो दो जीरो दो एक dot H R Y S S C dot in slash static pages slash home pages dot A S P X, आप ये यू आर एल याद रख लेना। साथ ही HSSC की वेबसाइट जो है वहाँ पे भी आपको ये लिंक मिल जाएगा, वहीं से आपका फॉर्म भरा जाएगा और फॉर्म भरने के बाद उसका प्रिंट आउट निकलवा के आपको अवश्य रखना है। तो आप ध्यान रखना, फॉर्म भरने के बाद उसकी हार्ड कॉपी अवश्य निकलवानी है आपको। ये आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पर हरियाणा एसएससी में दिखानी होगी, जमा करनी होगी। इसके अलावा फीस की रसीद भी अपने पास रखना। अब बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन की और पोस्ट की। तो क्वालिफिकेशन की बात हम बता चुके हैं आपको, ट्वेल्थ पास में आया गया है, लेकिन उससे पहले हम आपको बता देते हैं पाँच सौ बीस वैकेंसी है, जिनमें जनरल की आई है एक सौ सतासी, जो एक सौ सतासी वैकेंसी है, इसमें अदर स्टेट कैंडिडेट को भी मौका मिलने वाला है। तो जो अन्य राज्यों के कैंडिडेट हैं वो एक सौ सतासी वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एससी की तिरानवे वैकेंसी है, बीसी ए क्लास की बहत्तर है, बैकवर्ड क्लास बी की बयालीस हैं, ईडब्ल्यूएस की बावन है, एक्स सर्विसमैन जनरल की सैंतीस हैं, एक्स सर्विसमैन एससी की ग्यारह हैं, एक्स सर्विसमैन बीसीए की ग्यारह हैं और एक्स सर्विसमैन बीसीबी की है पंद्रह। तो एक सौ सतासी वैकेंसी जनरल वाली है, उस पर सभी राज्यों के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, बाकी हरियाणा वाले अपनी कैटेगरी में अप्लाई करेंगे। ट्वेल्थ पास आप होने चाहिए, किसी भी बोर्ड से हो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपने टेंथ क्लास में हिंदी या फिर संस्कृत पढ़ी हो। अगर आपने टेंथ में नहीं पढ़ी है, ट्वेल्थ में पढ़ी है, बीए में पढ़ी है, तब भी आपको अलाउ माना जाएगा। इसके अलावा जो भी फिजिकल मेजरमेंट है वो आपका पूरा होना चाहिए। तो तीन बेसिक क्वालिफिकेशन है। पहले तो आप ट्वेल्थ पास हो, उसमें भी टेंथ में या फिर हायर लेवल पर आपने हिंदी या संस्कृत पढ़ी हो। इसके अलावा आप नापतोल पूरी करते हो तभी आप इस भर्ती के लिए पात्र माने जाएंगे। बात कर लेते हैं age limit की। Age limit रखी गई है अट्ठाईस से लेकर इक्कीस साल और इसमें कोई भी कैटेगरी को कोई भी छूट नहीं मिलेगी। ये एक जून दो हज़ार इक्कीस को आपकी एज काउंट की जाएगी, डेट आप नोट कर लेना। एक जून 2021 को आपकी एज 28 से लेकर इक्कीस साल होनी चाहिए और इसमें कोई भी छूट किसी भी कैटेगरी को नहीं मिलेगी, क्योंकि ये भर्ती हो रही है कमांडो की। ये एक तरीके से आर्मी वाली भर्ती है, तो इसमें और किसी को कोई भी छूट नहीं मिलेगी। पे स्केल की बात करें तो इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ वाले ग्रेड में आपको शामिल किया जाएगा और आपको स्टार्टिंग में ही लगभग पैंतीस हज़ार रुपये महीने मिलेंगे। तो स्टार्टिंग में ही पैंतीस हज़ार रुपये महीने से स्टार्टिंग हो जाएगी, उसके बाद आपको आगे भी सैलरी मिलेगी, अच्छी खासी सैलरी मिलती है और बहुत सारी सुविधाएं आपको मिलती हैं। अगर हम बात करें रिजल्ट ऑफ एग्जामिनेशन की, यानी फाइनल मेरिट कैसे बनेगी, तो पीएमटी, पीएसटी और नॉलेज टेस्ट के बेस पर आपकी भर्ती होगी। यानी नाप तौल के नंबर, फिजिकल के नंबर और टेस्ट के नंबर के बेस पर आपकी मेरिट बनाई जाएगी, जिसके बारे में आगे हम आपको बताएंगे। फीस की बात हम कर लेते हैं। फीस हमने आपको पहले ही बता दी थी कि सौ रुपये रखी गई है सामान्य मेल के लिए, वहीं रिजर्व कैटेगरी हरियाणा के लिए रखी गई है पच्चीस रुपये। तो मात्र सौ रुपये फीस है आपकी, और ये फीस भी आप चाहे जैसे जमा करा सकते हैं, जैसे आप चाहें, चाहे तो आप नेट बैंकिंग से जमा करा दें या फिर ई चालान से जमा करा दें। ई चालान से आप S B I, P N B और I D B I bank में जमा करा सकते हैं। ऑनलाइन आप किसी भी तरीके से जमा करा सकते हैं और फीस जमा करने के बाद उसकी रसीद निकलवा के अपने पास सुरक्षित रख लें। बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की। सबसे पहले होगी आपकी नापतोल। नापतोल में 175 सेंटीमीटर हाइट कम से कम आपकी होनी चाहिए, इससे कम पे आपको एंट्री नहीं मिलेगी। 175 सेंटीमीटर हाइट पर आपको पाँच नंबर मिलेंगे, 178 सेंटीमीटर हाइट पर आपको छः नंबर मिलेंगे, एक सौ इक्यासी सेंटीमीटर पर आपको आठ नंबर मिलेंगे और वो कैंडिडेट जिनकी एक सौ चौरासी सेंटीमीटर हाइट है, इससे ज़्यादा है, उनको दस नंबर नाप तौल के मिलेंगे। तो नाप तौल के दस नंबर मिलेंगे अगर आपकी हाइट एक सौ चौरासी सेंटीमीटर से ज़्यादा है और कम से कम आपकी एक सौ पचहत्तर सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए, इससे कम पे आप भर्ती नहीं देख पाएंगे। यहाँ स्पष्ट लिखा है वो कैंडिडेट जिनकी एक सौ पचहत्तर सेंटीमीटर से कम हाइट है वो एलिजिबल नहीं है।
चेस्ट की बात कर लेते हैं तो तिरासी सेंटीमीटर कम से कम हो और इसमें चार सेंटीमीटर का फुलाव हो, यानी ये फूल के हो जाए सतासी सेंटीमीटर। तो तिरासी सेंटीमीटर कम से कम आपकी चेस्ट होनी चाहिए और 175 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी ही चाहिए, उसी के बाद आपको मौका मिलेगा। दो सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन किसको मिलेगा? ये मिलेगा हरियाणा के एस सी एस टी को और ओबीसी को। हरियाणा के एस सी एस टी और ओबीसी को हाइट और चेस्ट में दो सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन मिलेगा, लेकिन हरियाणा के ईडब्ल्यूएस को नहीं मिलेगा, साथ ही सामान्य को नहीं मिलेगा और अन्य राज्यों के सामान्य कैंडिडेट को नहीं मिलेगा। तो हरियाणा के S C S T O B C के लिए हाइट है एक सौ तिहत्तर सेंटीमीटर और चेस्ट रखी गई है आपकी इक्यासी सेंटीमीटर, लेकिन अन्य राज्यों के कैंडिडेट और हरियाणा के जनरल वालों के लिए, ईडब्ल्यूएस वालों के लिए है एक सौ पचहत्तर सेंटीमीटर। और नापतोल के बाद होगा आपका फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट यानी पीएसटी। पीएसटी जो होगा फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट, वो तीन टाइप का आपका रहने वाला है और तीनों के दस-दस नंबर रखे गए हैं। पहला है हाई जंप, जो एक सौ सैंतीस सेंटीमीटर आपको रखना है, यानी आपको एक सौ सैंतीस सेंटीमीटर की हाई जंप करनी होगी, दस नंबर आपको मिलेंगे। चिनअप्स की बात करें तो कम से कम आठ आपको करनी होंगी, इसके दस नंबर हैं। वही रेस दो किलोमीटर की आपको सात मिनट तीस सेकंड में क्वालिफाई करनी है, ये आपके पैर पर चिप बांध के दौड़ाया जाएगा आपको और दस नंबर इसके रहने वाले हैं। तो तीस नंबर का आपका फिजिकल हो गया, दस नंबर की नापतोल हो गई, चालीस नंबर हो गए और साठ नंबर का रहेगा आपका नॉलेज टेस्ट। नॉलेज टेस्ट जो है वो साठ नंबर का रहेगा, इसमें आपके हंड्रेड क्वेश्चन आने वाले हैं और प्रत्येक जो है वो पॉइंट सिक्स नंबर का रहेगा। तो पॉइंट सिक्स नंबर का प्रत्येक प्रश्न रहने वाला है और आपके हंड्रेड क्वेश्चन रहने वाले हैं। नब्बे मिनट का आपको टाइम मिलेगा, नब्बे मिनट में आपको हंड्रेड क्वेश्चन करने होंगे और नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। पेपर हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में आपका आने वाला है और कोई भी अतिरिक्त अंक किसी भी कैटेगरी को नहीं मिलेंगे। एक बात यहाँ दी गई है, आप पीएमटी पीएसटी अपने रिस्क पे करेंगे, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर पीएमटी पीएसटी के दौरान आपको कोई चोट लग जाती है, इसके लिए हरियाणा पुलिस जिम्मेदार नहीं होगी। तो आपका सौ क्वेश्चन आएंगे साठ नंबर के और तीस नंबर का रहेगा फिजिकल टेस्ट, दस नंबर के रहेगी नापतोल। तो इस तरीके से हंड्रेड नंबर की आपकी मेरिट बनेगी। जब आप एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे तो उसके साथ आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगाते हैं वो आप सुन लीजिए। आपको अपनी एकेडमिक क्वालिफिकेशन यानी ट्वेल्थ की, टेंथ की जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो सब अपलोड करने होंगे। इसके अलावा अगर आप हरियाणा के S C, B C, E W S, ex serviceman, D S M हैं या फिर डी एफ एफ हैं तो अपना सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे। इसके अलावा फोटो और सिग्नेचर आप अपलोड करेंगे। तो फोटो, सिग्नेचर, एजुकेशन क्वालिफिकेशन और जो भी रिलैक्सेशन रिजर्वेशन आप क्लेम कर रहे हैं वो डॉक्यूमेंट आप स्कैन करके अपलोड करेंगे। जब आप एग्जाम में पास हो जाएंगे उसके बाद आपकी स्क्रूटनी होगी डॉक्यूमेंट्स की, उससे पहले नहीं होगी। और जो भी क्लेम आप कर रहे हैं वो सब डॉक्यूमेंट आपके पास स्क्रीनिंग के टाइम पर होने चाहिए। इसके अलावा भरे हुए फॉर्म की कॉपी भी और फीस की रसीद भी आपको लेके जानी होगी। बात कर लेते हैं कौन से ऐसे कारण हैं जिसके कारण आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। तो अगर आप एक से ज़्यादा फॉर्म भरते हैं एक कैटेगरी में, आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। अगर आपका फॉर्म इनकम्प्लीट है, ऑनलाइन नहीं किया है तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। अगर आपने फीस जमा नहीं करी है या कम जमा करी है तो फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा।
अगर आपके पास हिंदी या फिर संस्कृत नहीं है टेंथ लेवल पर या फिर हायर लेवल पर, तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। अगर आपके पास एकेडमिक क्वालिफिकेशन नहीं है तब भी आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। और अगर आप अंडर एज हैं, ओवर एज हैं, तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा आपके अगर डाटा में कोई भी वेरिएशन पाया जाता है ओरिजिनल और एप्लीकेशन फॉर्म में, तब भी आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाएगा। तो साथियों, महत्वपूर्ण दिनांक आप फिर सुन लीजिए। ऑनलाइन फॉर्म की स्टार्टिंग डेट है चौदह जून, लास्ट डेट है उनतीस जून और फीस आपकी जमा होगी पाँच जुलाई तक। इस भर्ती के बारे में यानी Haryana staff selection commission Haryana police exam 2021 के बारे में आपकी कोई क्वेरी है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम आपकी सभी समस्याओं का समाधान करेंगे। साथियों, मैं उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप नए हैं हमारे चैनल पर तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ मिलती है सही जानकारी को सरल भाषा में। धन्यवाद।